So hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं आपको जो अपडेट बताऊंगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है, तो वीडियो को एंड तक जरूर से देखना। और वीडियो को लास्ट तक देखने से पहले आपको एक काम कर देना है, जो कि इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर के आपको वहाँ पे आपको अपनी Educational Qualification को डाल देनी है, ठीक है। ये पाँच सेकंड का काम है, जल्दी से कर देना दोस्तों। इससे कि क्या होता है कि हमें पता चलता रहता है कि आपकी क्या क्वालिफिकेशन है, और वहाँ पे हमें कमेंट में बता देना कि आपकी ईयर ऑफ पासिंग कौन सी है, आपकी कौन सी ट्रेड है, टेंथ कब किया है, ट्वेल्थ कब किया है, आईटीआई कब किया है, ठीक है। ये कमेंट करके बताओगे तो हमें काफ़ी सारी हेल्प मिल जाती है। तो नेक्स्ट वैकेंसी हम उसी से रिलेवेंट अपडेट कराएंगे जो आप कमेंट में हम अपनी Educational Qualification बताओगे। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको जो अपडेट बताने वाला हूं, जैसा कि आप देख ही पा रहे होंगे, मारुति सुजुकी कंपनी के द्वारा यहाँ पे टी डब्ल्यू टेम्पररी वर्कमैन की तरफ से यहाँ जो टेम्पररी वर्कमैन की यहाँ पे जो वैकेंसी है वो यहाँ पे निकाली गई है। अब इसके लिए दोस्तों यहाँ पे कौन-कौन से कैंडिडेट एलिजिबल हैं, क्या फॉर्म भरना है, कैसे आवेदन करना है, ये सभी जानकारी जो है हम आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। तो वीडियो को यार एक लाइक कर देना और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना, और टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया हमारे तो टेलीग्राम को ज्वाइन करके ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, क्योंकि वहाँ पे हम आपको सबसे पहले अपडेट आपको करा देते हैं। जैसे कि यूट्यूब पर पॉसिबल नहीं होता जल्दी से अपडेट कराना, तो हम टेलीग्राम पर अपडेट करा देते हैं। चलिए दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं मारुति सुजुकी के द्वारा जो वैकेंसी निकाली गई है यहाँ पे टी डब्ल्यू के पदों पर। इसमें दोस्तों कौन-कौन से कैंडिडेट एलिजिबल हैं, अगर आप फ्रेशर कैंडिडेट हैं तो भी इसके लिए फॉर्म भर सकते हैं। साथ ही साथ इसमें सैलरी काफ़ी बढ़िया देखने को मिलेगी और यहाँ पे जो है आपको बेनिफिट भी काफ़ी बढ़िया बढ़िया देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको इसका जो ऑफिशियली नोटिफिकेशन एंड इसका जो ऑफिशियली बेसिक इन्फॉर्मेशन है उसके थ्रू मैं आपको पूरी जानकारी बता देता हूँ। तो आप जैसा कि यहाँ पे आप देख ही पा रहे होंगे, मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ Maruti Suzuki TW recruitment 2024। अब इसके लिए दोस्तों फ्रेशर कैंडिडेट भी यहाँ पे एलिजिबल हैं। साथ ही साथ इसका जो नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा इसकी भी अपडेट मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना और लास्ट तक देखना कि आपको कैसे फॉर्म को भरना है, इसका प्रोसेस भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो जैसा कि आप देख ही पा रहे होंगे, यहाँ पे टेम्पररी वर्कमैन के लिए जो वैकेंसी निकाली गई है, ठीक है, इसके लिए दोस्तों यहाँ पे कौन-कौन से कैंडिडेट एलिजिबल हैं, तो इसके लिए यहाँ पे आपको शॉर्ट इन्फॉर्मेशन को सबसे पहले देखना है। यहाँ पे आपको बताया गया है कि इसके लिए कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, इसमें Educational Qualification क्या होगी, एज लिमिट क्या होगी, ठीक है, कैसे सिलेक्शन होगा, तो सभी जानकारी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। अब बात कर लेते हैं इसके जो डिटेल्स हैं, ठीक है, उसके बारे में। तो जैसा कि आप देख ही पा रहे होंगे, नेम ऑफ कंपनी, ठीक है, और यहाँ पे पोस्ट नेम है, डोमिकल और apply mode and age limit. तो देखिए यहाँ पे सभी डिटेल्स के बारे में बताया गया है। जो, जो कि यहाँ पे राजस्थान के कैंडिडेट हैं वो कैंडिडेट यहाँ पे जो है टेम्प्रोरी वर्कमैन के लिए आवेदन कर सकते हैं, ठीक है, उन स्टेट के लिए यहाँ पे वैकेंसी अवेलेबल है। और कोई अगर आप अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप इसके लिए फॉर्म नहीं भर पाएंगे। आप यहाँ पे देखिए Selection Process के बारे में बताया गया है।
Selection Process जो आपका होगा वो आप देख रहे होंगे, यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट होगा जिसमें technical aptitude test and behaviour और वो आपका देखने को मिलेगा, साथ ही साथ personal interview and assessment test, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन। तो इस तरह से जो है आपका Selection Process रहने वाला है। एंड अगर हम बात करें Educational Qualification के बारे में तो देखिए यहाँ पे Educational Qualification अगर आप मारुति सुजुकी में ही टीडब्ल्यू के पद पर अगर आप आवेदन करेंगे तो इसके लिए आपके पास आईटीआई होना बहुत ज़रूरी है। चाहे आपने आईटीआई फिटर से कर रखा हो, वेल्डर, पेंटर, ठीक है, electrician, turner, diesel mechanic, machinist, tool and die maker, ये काफ़ी सारी जो आपको ट्रेड हैं आपको देखने को यहाँ पे मिल जाती हैं। अब बात कर लेते हैं इसमें एज लिमिट के बारे में। तो यहाँ पे एज लिमिट जो आपको देखने को मिलेगा 28 से लेकर के 26 वर्ष तक देखने को आपको मिलेगा। और इसमें जो Important Dates हैं, फॉर्म भरना शुरू हो चुका है 10 मार्च से, अभी इन्होंने last date को मेंशन नहीं किया है, ठीक है। और इसके लिए आपको सैलरी यहाँ पे क्या मिलेगी, तो जैसा कि आप देख ही पा रहे होंगे मारुति सुजुकी में टेम्पररी वर्कमैन के पद पर अगर आप जो भी कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल होंगे, ठीक है, फॉर्म भरने के लिए, और यहाँ पे जो है नौकरी के दौरान आपको जो सैलरी मिलेगी वो यहाँ पे सत्ताईस हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये प्रति माह आपको देखने को मिलेगी। साथ ही साथ इसमें कई सारे बेनिफिट्स होते हैं, ठीक है, पीएफ वगैरह, ठीक है, ये आपके यहाँ पे देखने को आपको मिल जाता है। इसमें यहाँ पे हम बात करें एलिजिबल डोमिकल के बारे में, यानी कि आपका जो स्टेट राज्य है, कौन के कौन कौन से राज्य वाले उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं, तो इसके लिए यहाँ पे बताया गया साफ साफ जो कि ओनली राजस्थान के कैंडिडेट हैं वही कैंडिडेट इसके लिए फॉर्म भर पाएंगे। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे How To Apply की, तो कैसे आपको अप्लाई करना है। देखिए मैंने आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दिया है, Apply Online Link, ठीक है। उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे इस तरह से आ जाएंगे। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा इंपॉर्टेंट लिंक्स वगैरह, जैसे कि आप Apply Online Link है, नोटिफिकेशन का लिंक है, ठीक है। तो नोटिफिकेशन के लिंक पर भी आप क्लिक करके डायरेक्टली फॉर्म भर पाएंगे। इसके लिए यहाँ पे आपको फॉर्म भरना है। अब देखिए कैसे फॉर्म को भरना है, ये मैं आपको प्रोसेस बताने वाला हूँ। तो जैसा कि आप देख ही पा रहे होंगे यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स को बताया गया है कि आपकी 18 से लेकर के 26 वर्ष के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ, वो सॉरी आयु जो है वो होनी चाहिए। क्वालिफिकेशन आपने आईटीआई पास आउट कर रखा होना चाहिए, चाहे आपने एनसीबीटी से कर रखा हो या फिर आपने एससीवीटी से कर रखा हो, ठीक है। ये आप देख पाएंगे यहाँ पे Selection Process कैसे कैसे मेथड होगा और इसमें रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, ये जानकारी आपको देखने को मिलेगी। एंड थोड़ा नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा स्टेट, इसके लिए यहाँ पे राजस्थान के जो कैंडिडेट हैं इस पर टिक करेंगे, फिर न्यू रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पे जो है टीडब्ल्यू पर ऑलरेडी यहाँ पे क्लिक लगा हुआ मिलेगा आपको, ठीक है, टिक लगा हुआ। और फिर आपको इसके बाद में आपको क्या करना है, आपको अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन, जैसे कि आपका अपना नेम हो गया, फादर नेम, ठीक है, gender male female, date of birth, email ID, mobile number, ठीक है, आपका शैक्षिक योग्यता का स्तर, आपने टेंथ किया है, आईटीआई किया है, ठीक है। उसके बाद अगर कोई दूसरा मोबाइल नंबर हो, ठीक है, कोई अल्टरनेट नंबर, कोई कॉन्टैक्ट, तो उसको भी यहाँ पे दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिएगा आपको प्रेजेंट एड्रेस, तो आपको अपना अपना अगर गांव से बिलोंग करते हैं तो उसका एड्रेस देना है, अगर आप सिटी से बिलोंग करते हैं तो उसका एड्रेस देना है, गली नंबर वगैरह, ठीक है। इस तरह से आपके नियर में कौन सी पुलिस स्टेशन है, आपकी तहसील क्या है, ठीक है, आपकी कंट्री आप इंडिया सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे। फिर आपको यहाँ पे स्टेट आपको ऑलरेडी राजस्थान सेलेक्ट हुआ आएगा, राजस्थान से किस जिला से बिलोंग करते हैं आपको यहाँ पे टाइप करना होगा, ठीक है। उसके बाद आपको अपना पिन कोड नंबर देना है। अगर आपका सेम टू सेम एड्रेस रहता है तो आपको यहाँ पे टिक कर देना है, आपका एड्रेस सेम टू सेम यहाँ पे भर जाएगा। एंड उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे देखिए एडिशनल इन्फॉर्मेशन, जैसे कि आपकी कैटेगरी, ठीक है, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, जो भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो आपको यहाँ पे डालना है। स्टेट आपका कौन सा है, ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे सिर्फ आपको जो मैंने आपको बताया था राजस्थान, ठीक है, वही स्टेट वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकेंगे, तो राजस्थान आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। मैरिटल स्टेटस आपका सिंगल है, मैरिड है, ठीक है, वो आपको यहाँ पे टाइप करना है। आपका ब्लड ग्रुप क्या है, आपका आधार नंबर क्या है, आपका पैन नंबर क्या है, ये डिटेल्स को यहाँ पे भर देना है। एंड उसके बाद में आप टेंथ की इन्फॉर्मेशन आपको देनी होगी, ये कंपलसरी है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे आपको आईटीआई की डिटेल्स को देना है, जैसे कि यहाँ पे नेम ऑफ जो लोकेशन है, आईटीआई का लोकेशन आपका कौन कौन सा था, आईटीआई आपने कौन सी ट्रेड के अंदर कर रखी है, ठीक है, तो ये ट्रेड यहाँ पे आपको डालनी होगी। आईटीआई का प्रकार आपने जो गवर्नमेंट किया है या प्राइवेट किया है, ठीक है, उसको यहाँ पे डालना है। आपने शुरुआती में कब इस एडमिशन लिया था और आपकी पासिंग ईयर क्या थी वो आपको डालना है, ठीक है। सेलेक्टिंग काउंसलिंग, ये आपको एनसीबीटी या एससीबीटी आपको डालना होगा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे कितने मार्क्स आए थे, कि टोटल कितने मार्क्स थे और कितने मार्क्स आए, ठीक है। उसको बाद यहाँ पे आप अगर आपने अप्रेंटिस कर रखी है तो आप उसका ब्यौरा यहाँ पे दे सकते हो, ठीक है, यस नो में। और उसके बाद यहाँ पे वर्क एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो आपको यहाँ पे डाल देना होगा। उसके बाद आपका जो आधार नंबर है उस आधार नंबर को यहाँ पे डाल देना है। फिर अगर आप फैमिली इन्फॉर्मेशन देना चाहते हो, जैसे कि फादर की इन्फॉर्मेशन, मदर की इन्फॉर्मेशन, ठीक है, तो उसका विवरण भी दे सकते हो यहाँ पे। उसके बाद अगर आपको कंप्यूटर की नॉलेज है तो उसको भी दे सकते हैं। अगर आप कहीं पे भी काम कर रहे हैं, ठीक है, उसकी डिटेल्स यहाँ पे दे लेंगे, दे, देना होगा। अगर आपका कोई भी शरीर का कोई अंग विकलांग है तो उसको यहाँ पे मेंशन कर सकते हो, ठीक है। और इसके लिए आपको कोई आपको कोई मिर्गी वगैरह दौरे वगैरह तो नहीं आते हैं, ठीक है, तो इसके लिए यहाँ पे नो कर देना। एंड यहाँ पे अगर आपका कोई ड्राइविंग स्किल्स है तो आप यहाँ पे आप डाल दीजिएगा, टू व्हीलर का है, ठीक है, या फिर आप कोई अदर हैवी वाला है उसको भी यहाँ पे डाल सकते हैं। अगर आप ड्राइविंग लाइसेंस वो सॉरी अगर आप यहाँ पे ड्राइविंग जानते हैं तो उसको यहाँ पे आपको यस पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो इस तरह से जो है आपको अपनी इन्फॉर्मेशन भर देनी है। और सारी इन्फॉर्मेशन भरने के बाद कोई कंपनी में आप या मारुति सुजुकी में कोई काम कर चुका हो तो उसका विवरण भी यहाँ पे दे सकते हैं।
उसके बाद यहाँ पे लैंग्वेज आपको हिंदी और इंग्लिश आपको डाल देना है, ठीक है, जो कि आपको तीनों पे ही आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपलोड डॉक्यूमेंट्स, फिर आपको डॉक्यूमेंट्स का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पे अपना अपनी फ़ोटो को अपलोड करना है, यहाँ पे आपको अपने सिग्नेचर को अपलोड करना है, यहाँ पे अपने टेंथ की मार्कशीट, टेंथ का सर्टिफिकेट, ठीक है, आईटीआई की मार्कशीट और आईटीआई का सर्टिफिकेट, फिर आपको अपना पैन कार्ड नंबर, ठीक है, और ट्वेल्थ की नहीं देना है आपको, आधार कार्ड नंबर फ्रंट और बैक का देना है, ठीक है। अब किस लोकेशन पर हो, यहाँ पे आपको लोकेशन डालने के बाद में यहाँ पे आपको क्लिक करना है एंड then फिर आपको सेव पर क्लिक कर देना है, ठीक है भाई। इस तरह से जो आपको फॉर्म को भर देना है। अगर आप भी जो है टेम्प्रोरी वर्कमैन के लिए पोस्ट के लिए आवेदन करने के लिए इंटरेस्टेड हैं तो ज़रूर से फॉर्म भरिए, कोई भी शुल्क नहीं लगेगा आपका। और ऐसे ही आपको यहाँ पे जो है फॉर्म को भर देना है, जैसे मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस करके और बता दिया है। और यहाँ पे अगर आपने टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना।